नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका हमारे यूट्यूब चैनल Know The Things में दोस्तों आज हम आपको दोसा की सिक्राई तेसिल में इस्थित महंदीपूर बालाजी में लेकर चल रहे हैं तो आईए चलते हैं दोस्तों महंदीपूर बालाजी जेपूर आगरा रूट पर मीना सीमला गाउं में इस्थित हैं शनिवार और मंगलवार के दिन यहां अत्यदिक मात्रा में श्रद्धलू पहुंसते हैं और यहां पेर रखने की भी जगर नहीं होती है हनुमान जी के बच्पन का नाम बाला होने के कारण हनुमान जी को बालाजी के रूप में भी जाना जाता है महंदीपूर बालाजी अनुष्ठानिक उपचार और बुरी आत्माउं से मुक्ती के लिए एक आकर्षन का केंद्र मना जाने लगा है अन्यधार्मिक इस्थनों के विप्रीत यह मंदिर किसी गाउं में ना होकर एक कजबी में इस्तित है नीदर्लेंड, जर्मनी, अमेरिका और ब्रिटेन के मनोचिकित्सकों द्वारा यहां किये जाने वाले आनुष्ठानिक उपचारों पर शोद कारिये भी किया जा रहा है शाम आड़ बजे यहां आरती का समय होता है और इस समय भक्तों की लंबी कतारे मेंदिपूर बालाजी की गलियों में लग जाती है आगराज जेपूर नेशनल हाईवे से यह केवल दो किलोमेटर अंदर की तरफ है अभी आप देख सकते हैं कि मंदिर में पहुँचने के लिए लोगों की भीड इंतजार कर रही है नेशनल हाईवे से बालाजी मंदिर तक एक लंबा बाजार रास्ते में मिलता है जहां आप बालाजी की तस्वीर मूर्ती हनुमान जी का गदा बच्चों के खिलों ने पूजा की सामगरी परसादी आदी सामगरी ले सकते हैं कहा जाता है दोस्तों कि जिन व्यक्तियों को बुरी आत्माएं प्रताडित करती है उनके निवारन के लिए यह मंदिर सबसे उप्यूक्त है मंदिर के रास्ते में आपको एसे कई लोग मिल जाएंगे जो बुरी आत्माओं के निवारन हेतु वहां मंदिर में शरण लिये हुए हैं कई व्यक्ति चिल्लाते हुए भीड से निकलते हैं तो आप समझ जाएंगे कि इस व्यक्ति का उपचार किया जाना है मंदिपूर बालाजी को इस समय बालाजी ट्रस्ट के माध्यम से संचालित किया जाता है और इसकी देखरेक सफाई व्यवस्था का कारिये भी इसी ट्रस्ट द्वारा संभाला जाता है दोस्तों अगर आप भी इस मंदिर में बालाजी के दर्शन करना जाना चाते हैं तो जरूर जाए और बालाजी का आशिरवात प्राप्त करें वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें शेर करें और एक बार बोले जया बजरंग बली की जय